दोस्तों आज का वीडियो में हम लोग बात करेंगे Oppo A37 के बारे में। और ये जो है Oppo का A37, और इसमें जो प्रॉब्लम है आप लोग देख सकते हो ऑटोमेटिक जो है रिस्टार्ट होता जा रहा है। ऑलरेडी इसमें बैटरी चार्ज नहीं है, लेकिन अगर बैटरी चार्ज लगाऊं तब भी ये जो है काम नहीं कर रहा है, ऐसे ऑटोमेटिक रिस्टार्ट हो रहा है या तो बंद हो जा रहा है, ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। अगर आपका ऐसा वाला प्रॉब्लम हो रहा है तो आप इसको कैसे ठीक कर सकते हो, क्या प्रॉब्लम है, इसके बारे में हम लोग इस वीडियो में डिटेल्स में बात करेंगे। अगर आप एक साधारण यूजर हो तो आप इसका प्रॉब्लम कहाँ पे है, क्या है, उसको पता चल जाएगा। और अगर आप एक टेक्नीशियन हो आप इसको आराम से रिपेयर कर सकते हो, क्या प्रॉब्लम है आपको बता दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप वीडियो पहली बार देख रहे हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसे ही मोबाइल के बारे में अच्छा अच्छा वीडियो आपको इस चैनल में मिलता रहेगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, इसका जो प्रॉब्लम है पावर बटन का प्रॉब्लम है, आपको दूसरा कुछ नहीं करना है। मैं पावर बटन निकाल दिया हूँ, आप लोग इधर देख सकते हो। अभी अभी जो मेरा फ़ोन आ गया और जो वीडियो है कट गया, तो मैं इसका पावर बटन निकाल चुका हूँ। और पावर बटन निकालने के बाद ऑटोमेटिक रिस्टार्ट प्रॉब्लम जो है ठीक हो जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ ऑटोमेटिक रिस्टार्ट और नहीं होगा। और ये जो है चार्ज लेना स्टार्ट हो चुका है और कुछ नहीं होगा। और थोड़ा देर चार्ज होने के बाद ये आराम से ऑन भी हो जाएगा, मैं जितना जानता हूँ, क्योंकि इसमें और कुछ प्रॉब्लम नहीं है। और मैं इधर दिखाता हूँ, ये पावर बटन जो है परफेक्टली काम कर रहा है। देखिए इधर जो है पावर बटन काम कर रहा है। और थोड़ा देर चार्ज होने के बाद हम इसको ऑन भी कर सकते हैं। तो थोड़ा देर हम लोग चार्ज कर लेते हैं। चार्ज करने के बाद आपको दिखाऊंगा कि ये जो है ऑन होता है कि नहीं और पावर बटन प्रॉब्लम जो है सोल्यूशन हुआ कि नहीं। ठीक है दोस्तों, तो थोड़ा सा हम लोग इंतजार कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो है चार्ज लेना स्टार्ट हो चुका है और मैं अगर इसको अभी ऑन करूँ तो ये आराम से ऑन हो जाएगा। और मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों। और देखिए दोस्तों, ये जो है ऑन हो रहा है। ये जो है मैं इसको ऑन करने की कोशिश करता हूँ, देखते हैं ये अभी ऑन होता है कि नहीं। देख सकते हो दोस्तों, ये जो है ऑन हो रहा है। तो इसका पावर बटन ही फॉल्ट था। मैं इसका पावर बटन का जो ये जो चीज़ है मैंने निकाल दिया। देख सकते हो ये जो चीज़ है मैंने इधर से निकाल दिया। मैं अगर आपको दिखाने की कोशिश करूँ, ये जो था ये चीज़ मैंने निकाल दिया क्योंकि ये शॉर्ट हो गया था। और आप भी ऐसे शॉर्ट अगर हो गया है तो आप जाके पावर बटन रिपेयर कर सकते हो। और अगर आप एक टेक्नीशियन हो तो आप इस पावर बटन को रिप्लेस कर सकते हो। रिप्लेस करने से आपका ये प्रॉब्लम सॉल्यूशन हो जाएगा, दूसरा आपको कुछ भी करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, तो यही था आज का वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो जानकारी अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर एक लाइक करना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग का दोस्त लोग के साथ शेयर करना। और अगर आपको ये वीडियो जानकारी अच्छा लगा है चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, क्योंकि ऐसे ही मोबाइल के बारे में अच्छा अच्छा वीडियो आपको इस चैनल में मिलता रहेगा। दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।